ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बच्चे, जैसा कि हम रिवीजन कर रहे हैं बेटा तो आज हम करेंगे बच्चे पहला प्रश्न। हम रिवीजन में हम देखते हैं कि हम कितना सीख पाए हैं ना, कि हमने कितना सीखा है, क्या हमने किया। एक तरह से आपकी प्रैक्टिस है ये। मैं बार बार बोल रही हूँ बेटे, इस काम को अपने फेयर नोटबुक में, अगर आपके पास प्राची की बुक है तो प्राची की बुक में भर फिल कीजिए। अगर आपके पास बुक अवेलेबल नहीं है तो मैं रोज़ आपको पिक अच्छे तरीके से सेंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आता होगा, तो आप वहाँ से आप लोग उसको फेयर नोटबुक में अपना ज़रूर करें काम। ठीक है बेटे, अगर कोई भी हेल्प की ज़रूरत है या कहीं पर आप कंफ्यूज होते हैं, कोई आपको प्रॉब्लम आती है, तो आप मुझसे यूट्यूब पर मैसेज करके वो पूछ सकते हैं। ओके बेटे, तो हम बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनने हैं। अक्षर किसे कहते हैं? वर्ण को, वाक्य को, स्वर को या फिर व्यंजन को, किसे कहते हैं? फिर सेकंड क्वेश्चन, आपको इसमें से चूज करना है, आपको एक उत्तर चुनना है, जो सा सही उत्तर होगा उस पर आपको निशान लगाना है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन ये शायद आ, हमने सैटरडे वाली क्लास में भी किया था, ये रिपीट हो रहा है, इसको हम छोड़ देंगे। अगर जिस बच्चे ने सैटरडे वाली का होमवर्क नहीं किया वो दोबारा से देख लें। स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? पंद्रह, बीस, पच्चीस से तीस। थर्ड क्वेश्चन है, ये रेले व्यंजन है स्पर्श, अंतःस्थ, ऊष्म या अन्य। ठीक है, अनुस्वार का चिन्ह है, अनुस्वार का चिन्ह इनमें से कैप में आपको ये डॉट सी दिखाई दे रही है, चंद्र की तरह, और फिर डॉट है, फिर दो छोटी छोटी डॉट है, बिंदु हैं, और या अन्य, इनमें से आपको एक आंसर चूज करना है। फिफ्थ क्वेश्चन आपके पास आता है, आ कैसी ध्वनि है? आगत है, अपनी ही है, या विदेशी है या देशी है? विदेशी और देशी मैंने आपको बताया, विदेशी होती है कि जो विदेश से आई होती है, देशी यानी कि जो लोकल अपने आम बोलचाल की भाषा से उत्पन्न होते हैं शब्द, उन्हें देसी बोलते हैं। अपनी यानी कि जो स्वयं की होती है, आगत मीन्स किसी दूसरी भाषा से आए हुए होते हैं। और ये मैं अच्छे से आपको बता चुकी होती हूँ जब भी हम आपका अपना सेकंड चैप्टर स्वर और व्यंजन करते हैं, उसमें मैं ये आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर करती हूँ। फिर एक किताब, किताब का सही वर्ण विच्छेद बताना। वर्ण विच्छेद मीन्स वर्णों को तोड़ तोड़ कर लिखना, अलग अलग करना, यानी कि वर्णों को जब हम अलग करेंगे, अलग अलग वर्णों को अलग करना क्या कहलाता है? वर्ण विच्छेद कहलाता है। तो अब इसमें देखेंगे जो किताब शब्द है उसका सही वर्ण विच्छेद इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। ठीक है, स्वर रहित व्यंजन का प्रयोग करने हेतु विसर्ग लगाना पड़ता है, अनुस्वार लगाना पड़ता है, हलंत लगाना पड़ता है या स्वर लगाना पड़ता है। जब स्वर रहित व्यंजन प्रयोग करते हैं, मैंने बताए थे आपको कि व्यंजन दो प्रकार के होते हैं, स्वर रहित और स्वर सहित। रहित होती है तो उसकी क्या पहचान होती है और सहित होती है तो उसकी क्या पहचान होती है। अगर फिर भी आप लोगों को ना समझ में आए तो मुझसे ज़रूर पूछ लेना।
मौसमी का सही वर्ण विच्छेद यहाँ पर भी वही है, विच्छेद करना है। राजेंद्र का सही वर्ण विच्छेद बताना है। अब ये आपके पास बेटे मैं आपको दिखा देती हूँ पूरे के पूरे नाइन क्वेश्चन आपके पास यहाँ पर हैं। ये आप लोग अपनी फेयर नोटबुक में करेंगे। ये देखिए। Okay students, thank you, have a nice day. मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे बच्चे साथ साथ होमवर्क ज़रूर कर रहे होंगे और अपना साथ साथ याद भी करेंगे। Thank you, have a nice day.